एक क्वेश्चन ना मेरे को बार बार आता है कि सर ये क्या है कि यूएस मार्केट जैसा बिहेव करता है हम भी उसी तरह बिहेव करते हैं, एंड DOW JONES जैसा रिएक्ट करता है, DOWJONES अगर गिरने लगे तो फिर सारे GlobalMarkets गिरने लगते हैं एंड पूरी दुनिया DOWJONES को क्यों ट्रैक कर रही होती है। तो मैं उसका ना आपको अभी रीज़न समझाता हूँ कि क्यों DOWJONES को पूरी दुनिया ट्रैक करती है। आपको भी समझ में आएगा कि DOWJONES में जो स्टॉक्स हैं उन स्टॉक्स पे आप और हम भी कितना ज़्यादा डिपेंडेंट हैं। In fact almost 80% of the revenue ये DOWJONES की जितनी कंपनीज है ना सबका यूएस के बाहर से आता है। मतलब आप समझो, और इनफैक्ट आज के डेट में ऑलमोस्ट इन दुनिया का शायद ही कोई कंट्री ऐसा होगा जहाँ तक इनका रीच ना हो इन कंपनीज का। तो मैं आपको सारे कंपनीज का डिटेल में बताऊंगा एंड उसके बाद फिर हम देखेंगे कि किस तरह से आप सेवन फिफ्टी रुपीज़ के Google स्टॉक्स को पा सकते हो। तो वीडियो में बने रहिए, उसके बारे में हम आगे डिस्कशन करेंगे, बट पहले हम ये देख लेते हैं कि कैसे इसके कंपोनेंट्स क्या क्या हैं एंड कैसे वो हमारे ऊपर इम्पैक्ट कर सकते हैं। तो मैं आपको अभी दिखाता हूँ। देखिए, ये पूरे लिस्ट ऑफ थर्टी स्टॉक्स है। सबसे highest weightage United Health Group का है जो कि nine point six four percent है। यूनाइटेड हेल्थ ग्रुप बहुत पॉपुलर ग्रुप है एंड दुनिया भर ऑलमोस्ट हर कंट्री में इसका एक्सपोजर है। इवन इंडिया में भी, कलकत्ता में भी मैं जानता हूँ कि इनके ऑपरेशंस हैं। तो इनका काफ़ी बड़ा एक्सपोजर है एंड बहुत जगह है। गोल्डमैन सैक्स, जो लोग भी बैंकिंग फील्ड से होंगे वो जानते होंगे इसका नाम कितना बड़ा है। प्लस रिसर्च एडवाइजरी और ब्रोकिंग में भी इनका नाम काफ़ी बड़ा है, इनका भी वेटेज six point four three percent है। ठीक है, मैकडोनल्ड्स बताने की ज़रूरत नहीं है, माइक्रोसॉफ्ट बताने की ज़रूरत नहीं है, राइट। कैटरपिलर दुनिया का सबसे बड़ा कंस्ट्रक्शन इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर में से एक है। वीज़ा, मास्टर कार्ड, मतलब आज के डेट में रुपए तो आ गया इंडिया में, बट वीज़ा और मास्टर कार्ड के बिना आप भी जानते हो कि 99% कार्ड्स इंडिया में काम नहीं करेंगे अगर वीज़ा और मास्टर कार्ड नहीं रहेगा तो। बोइंग, हनीवेल, हनीवेल अगेन बड़ी कंपनी है आपके ऑटोमेटिव पार्ट्स और ये सब के लिए। बोइंग एयरक्राफ्ट बनाता है, फाइटर जेट्स बनाता है। American Express, Johnson and Johnson, Johnson and Johnson को आप खाली बस बेबी पाउडर उसके लिए मत समझिए, फार्मा की वो बहुत बड़ा प्लेयर है। फिर उसके बाद आपका एप्पल तो सब लोग जानते ही हैं। पीएनजी मतलब प्रॉक्टर एंड गैम्बल, पीएनजी के इंडिया में भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं और उनका इंडिया में भी बीस पच्चीस हज़ार करोड़ का सेल्स है साल का। ठीक है, three M, Walmart, JP Morgan, मतलब ये सारे कंपनीज का आप नाम सुन के देखो, कोका कोला हो गया, वेरिजॉन, इंटेल, ठीक है, और ये इंटरनेशनल बिजनेस जो दिख रहा है ये बेसिकली आईबीएम है। ठीक है, तो आप खुद सोच के देखो कि इसमें जितनी कंपनीज हैं ये सबका तो आपने इंडिया में भी नाम सुना होगा, एंड सिर्फ इंडिया ही नहीं दुनिया भर में इनका ऑपरेशंस है एंड दुनिया भर में इनका एक्सपोजर है, राइट। इसी कारण DOWJONES पे कुछ भी हो रहा होता है ना तो उसका इम्पैक्ट ग्लोबली भी पड़ता है। क्यों? क्योंकि आज के डेट में हम इतने ज़्यादा कनेक्टेड हो चुके हैं ना एक दूसरों से कि उसका इफेक्ट पड़ना ही पड़ना है, राइट। और प्लस अगर मान लीजिए, मैं आपको एग्जांपल दिखाता हूँ, आज हमारा अगर आप देखेंगे तो हमारा Nifty पॉजिटिव नहीं था, बट हमारा बैंकिंग इंडेक्स पॉजिटिव था। क्यों पॉजिटिव था मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि यूएस में फाइनेंशियल सर्विसेज पॉजिटिव होके आए थे। अब DOW JONES में ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट वेटेज है फाइनेंशियल सर्विसेज का, उसके कारण DOW JONES कल रात में पॉजिटिव था। तो इसीलिए क्या हुआ, हमारा Nifty पॉजिटिव नहीं भी होते हुए BankNifty पॉजिटिव रह गया। क्यों? क्योंकि बैंकिंग शेयर्स में हमारे यहाँ पे भी उछाल था, उनका हमने देखा कि हाँ उनके बेटर आए हैं। और उनका बेटर क्यों आया, जब रिजल्ट्स आना चालू हुआ, गाइडेंस आना चालू हुआ, तो ये पता चला कि चूंकि बॉन्ड यील्ड्स वगैरह बढ़ रहे हैं तो इनका जो ट्रेजरी ऑपरेशन से इनकम होता है वो बढ़ के आने वाला है। इसी कारण क्या होकर रखा है, सारे बैंकिंग stocks वहाँ पे शूटअप करने लगे। अब वो सेम चीज़ हमारे यहाँ भी हुई है, हमारे यहाँ भी इंटरेस्ट रेट वगैरह बढ़ा है, तो ट्रेजरी ऑपरेशन से बैंकिंग का जो इनकम आने वाला है वो पॉजिटिव लोग एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं, इसलिए हमारे बैंकिंग stocks भी ऊपर गए। सो, जैसा हमने ये सब तो अच्छा, इसी तरह अगर मैं आपको और दिखाऊं, बाकी stocks का भी आपको दिखाता हूँ। सो, अगर हम बात करें, अगर टेक्नोलॉजी stocks की चलिए बात करते हैं, ठीक है। चलिए अब आपको मैं दिखाता हूँ टेक्नोलॉजी। ओके, हाँ, तो टेक्नोलॉजी में अगर आप देखोगे तो सारे बड़े नाम दिखेंगे आपको, Microsoft, Salesforce, Apple, IBM, Cisco, Intel, सबका नाम लोग सुने हैं। काफ़ी व्यूअर्स तो इनमें से जॉब भी करते होंगे, राइट। Seventeen and half percent weightage है। अगर ये कंपोनेंट DOW JONES का शूटअप कर रहा है तो आपको भी मालूम है कि हमारे यहाँ की आईटी कंपनीज भी अच्छा परफॉर्म करेंगे। क्यों? क्योंकि यही कंपोनेंट्स तो वो है ना जो ड्राइव करते हैं पूरे दुनिया में ऑटोमेशन एंड सर्विसेज को, राइट। आज के डेट में एक लैपटॉप माइक्रोसॉफ्ट और एप्पल के बिना चल नहीं सकता, ठीक है। और इसमें अल्फ़ाबेट नहीं दिखाई दे रहा है आपको क्योंकि अल्फ़ाबेट यहाँ पे नहीं है, बट अगर अल्फ़ाबेट मतलब गूगल जो हो गया उसको अगर आप इंक्लूड कर लोगे तो माइक्रोसॉफ्ट, एप्पल और गूगल के बिना तो आधा टेक्नोलॉजी दुनिया का पैरालाइज हो जाएगा, राइट। तो इसी कारण क्या होता है, इतना ज़्यादा इफेक्ट पड़ के आता है। तो काफ़ी लोग ये सोचते हैं कि हम यूएस मार्केट पे इतना ज़्यादा डिपेंडेंट क्यों है, हमारा खुद का वेटेज क्यों नहीं है कुछ। उसका कारण ही यही है कि हम हैं अब वेट, अब कुछ हम कर नहीं सकते, हम खुद उनके प्रोडक्ट्स को इतना यूज़ करते हैं। इसमें से आप अगर नाम नहीं भी जानते होगे ना, आप चेक करके देखोगे आपको पता चलेगा कि हाँ कोई ना कोई कोई ना कोई कंपनी का नाम आपने किसी ना किसी फॉर्म में कहीं ना कहीं सुना होगा। और ये तीस में से किसी कंपनी का आपने प्रोडक्ट यूज़ नहीं किया हो, ये बहुत रेयर है, आपने कोई ना कोई का प्रोडक्ट ज़रूर यूज़ किया होगा, राइट। सो अब हम आते हैं इस डिस्कशन पे कि मान लीजिए इस तरह की टॉप कंपनीज में अगर इन्वेस्ट करना है, टॉप यूएस कंपनीज में, तो आप कैसे कर सकते हो। तो देखिए, पहले यूएस में इन्वेस्टिंग ना इंडिया से बहुत डिफिकल्ट हुआ करती थी, बट आज के डेट में अगर आप ये देखोगे ना कि काफ़ी सारे ऐसे प्लेटफॉर्म्स हैं जो इजी एक्सेस देते हैं यूएस स्टॉक इन्वेस्टिंग का, और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का भी लिबरलाइज्ड रेमिटेंस स्कीम जो है उसके हिसाब से आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो यूएस में, कोई उसमें बड़ी बात नहीं है एंड कोई रेस्ट्रिक्शंस भी नहीं है। सो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप चाहें तो INDmoney ऐप को डाउनलोड करें एंड आप जैसे ही डाउनलोड करते हैं एंड फर्स्ट टाइम जब अपना यूएस अकाउंट को आप फंड करोगे तो आपको 750 वर्थ के Google स्टॉक्स आपको मिलेंगे। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से INDmoney को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अब कुछ लोग पूछेंगे सर INDmoney से ही क्यों करें, उसका रीज़न ये है कि देखिए ये अकाउंट ओपनिंग आपसे कोई चार्जेस लेते नहीं है, ब्रोकरेज ये लेंगे नहीं आपसे, कमीशन इनका कुछ है नहीं, बेस्ट एक्सचेंज रेट ये प्रोवाइड करते हैं। एडिशनली इसमें अगर आपको मान लीजिए आपका बजट है कि मेरे को सिर्फ दस डॉलर ही इन्वेस्ट करना है, तो आप दस डॉलर का भी शेयर खरीद सकते हो। आज के डेट में एक Google का शेयर तेईस सौ डॉलर का आएगा या एक अमेजोन का शेयर दो हज़ार डॉलर का आएगा। आपको इन्वेस्ट करना है पचास डॉलर ही उसमें, तो आप चाहो तो कर सकते हो। fractional इन्वेस्टिंग का भी ये फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। उसके बाद ऑलरेडी यहाँ पे चार मिलियन लोग यूज़ कर रहे हैं, राइट। इनमें से मैं भी एक यूज़र हूँ और मैं खुद भी अपना US stock investing INDmoney के थ्रू ही करता हूँ। सो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से आप INDmoney ऐप को डाउनलोड करिए एंड जब आप फर्स्ट टाइम अपना यूएस अकाउंट फंड करेंगे तो आपको 750 वर्थ के Google स्टॉक्स आपको मिलेंगे। सो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा।